हाई फ्रेंट्स आप अपने स्क्रीन पर देख रहे हैं डाक्टर ट्सुभोज चन्सींग को जिसम्प क्लिनिक एंड नीव चैनल के अंतरगर यदि आप लेप्रोसी के मरीज हैं यानि यदि आपको कुछ रोग हो गया है सुन बाहर हो गया है जिसे कोड भी कहा जाता है बिमारी का नाम है यदि आप लेप्रोसी के गंभीर बिमारी से आप गरश्थ हैं यानि लेप्रोसी आपको बहुत जादे दिनों से है और MDT दवा आपने इस्तमाल कर लिया है उसके बाद में भी आपको ये लेप्रोसी छोड नहीं रहा है अनेक कश्ट दे रहा है कभी कभी ऐसा हो जाता है जीवन में एक बहुत परसिद कहानी है साप शुचुंदर की यदि साप शुचुंदर को पकड़ ले यदि निगल जाएगा तो मर जाएगा अगर पुरा निगल गया तो मर जाएगा और छोड़ देगा तो अंधा हो जाएगा ठीक इसी प्रकार से लेप्रोसी के जो मरीज हैं एमडिटी का दवा खाते हैं एमडिटी का दवा खाते हैं तो बहुत लोगों को आराम मिलता है बहुत सारे कुष्ट्रोगी उसे दवा खाते हैं तो उन्हें तरह तरह के परसानी से उन्हें आराम तो जरूर मिल जाता है लेक मरीज क्या करते हैं कि फिर से MDT लेना शुरू कर देते हैं तो उन्हें कई तरह के साइड इफेक्ट देखने को मिलता है पिसाब में जलन होना जोंडी सुजना आखों से कम दिखाई देना पूरे सरीर का रंग काला पढ़ जाना और ये हाथ पाओं का उंगली जो है टेड़ा होने लगना और बुखार और सुजन धिरे धिरे आने लगना एलर्जी की सिकाइद हो जाना आज के खास वीडियों में हम बताएंगे कि लेप्रोसी के मरीज यानि यदि आपको कुछ रोग हो गया है और इसके गंभीर समस्या से आप ग्रसित हो गए हैं तो इसमें करना क्या चाहिए पहले जो हम दवा जब किसी रोगी को सलाह देते थे online या offline तो उसमें होता क्या था कि हम पहले बंद कर देते थे अधिकतर मरीजों को MDT बंद करा कर होमियोपैथिक दवा खाने के हम सलाह देते थे लेकिन आपको जान के चर्ज होगा कि कोई-कोई मरीज ऐसे हैं कि जैसे MDT का दवा वो छोड़ते हैं तो पुना उन्हें काफी दर्द और जलन होने लगती है और उस समय में होमियोपैथिक दवा लेते हैं तो बोलते हैं कि सर काम नहीं कर रहा है इसका समस्या का समधान हमने ढूड लिया है कई मरीजों को ये लेप्रोसीजिन हो गया है यदि आप गंभीर समस्या से आपको जूज रहे हैं तो आपको करनी क्या चाहिए हुमियोपैथिक दवा के साथ आपको एलोपैथिक दवा भी लेनी चाहिए बहुत सारे मरीज डर के मारे नहीं लेते हैं वो समयते के ऐसा करना ठीक नहीं है लेकिन लेप्रोसी के मरीज पर नित दिन नए नए पड़्योग से नए नए अनुसंधान से ये खुलासा हो रहा है कि यदि आप लेप्रोसी के मरीज हैं तो बिल्कूल आपको डरने की जरुवत नहीं है चिंता करने की जरुवत नहीं है यदि आप गमेट संकट में पढ़ चुके हैं तो ये एलोपैस दवा आपको काम आराम तो देता है लेकिन दूसरा साइड इफेक्ट करने लगता है ये लोपैस छोड़ कर जब होमियोपैस दवा लेते हैं तो शुरुवाती एक दो दिन में तो काम करेगा नहीं अब इसे पंदरे दिन एक महिना तक आपको लेने के बाद ही फैदा करता है उस कंडिशन में मरीज काफी परसान हो जाते हैं करे तो क्या करे ये लोपैस ये म्ड इफेक्ट हो रहा है इस कंडिशन में आपको हम कई मरीज पर हम देख चुके हैं कि यदि आप लेप्रोसी के गम फीर अवस्था में आप चले गए हैं आपको ज्यादा दिकत है तो आप ये एमडिटी के दवा कुछ दिन आप जारी रखें और साथ साथ में होमेपैसिक देखनी चाहिए यदि छोड़ने से आपका बिमारी बैक नहीं कर रहा है तब उसमय में आप एमडिटी या अन दवाई आप छोड़ दिजिए और फिर होमेपैसिक को कुछ दिन तक आप कंट्यूनि रखेंगे तो आपका बिमारी ठीक हो जाएगा हम आपको बता दें कि कोई भी बात हम बनावटी नहीं कहते हैं जो कि रोगी पर जो दिन पर दिन घटित होता है और मरीच कैसे ठीक हो रहा है उसी अनभव को हम आपके साथ स्रियर करते हैं इसलिए हमारे बातों पर आप सौब परती सब आप डिपेंडर सकते हैं मान सकते हैं विश्वास कर सकते हैं तो लेप्रोशी का मरीच नित दिन ठीक हो रहे हैं कोई-कोई मरीच बहुत गंभीर होते ही हैं उन्हें ठीक करने के लिए एलोपैथिक दवा को एक आएक आपको नहीं छोडनी चाहिए यदी आपको दवा छोडने से MDT के दवा छोडने से काफी दरद हो जें रहा है और काफी बरदास आप नहीं कर पा रहे हैं उस कंडिशन में होमिएप्रैथिक दवा साथ में लिजिए और साथ साथ में आप यह MDT यह अन्यकोई दवा ले रहे हैं उ उसके पहले आपको हमने बता दिया है कि हाइड्रो कोटाइल यदि आपको लेपृसी का भीमारी लग गया है कुछ रोकर सुर्वहर काशल्वहर का मरीज हैं तो हाइड्रो Κोटाइल दो से चार वों दिन में तीन बार कुछ दिनों तक लेनी चाहिए इसे बीमारी आगे हैं कि दवा को सर लिख कर आप दे दीजिए लिख कर दे देंगे तो आपको आराम होने लगेगा तो ऐसा नहीं है बहुत सारे मरीज ऐसे हैं कि जो दवा खा रहे हैं दवा आप खा रहें लगतार तो खाईए साथ साथ में यह होमिपैथिक दवा लेना जुरूरी है लेकिन कई मरीज बोलते हैं लिख कर दे दीजिए लिख कर देने से आपको लिखने की जुरूत में हाइडोकोटाइल हमने बता दिया है यह दवा से आराम हो गया तो ठीक है नहीं तो आपको ओनलाइन टीटमेंट या देनी ही परेगी मैं आसा करता हूं कि आज के वीडियो आप लोग काफी प्रसंद है होगा और इस तरह से लेप्रोशी के गंभीर मरीज है और बहुत खतरनाक किसिम के आपको लेप्रोशी है फिर भी आपको ठीक हो रहेगा जैहिं जैहिं भारत